Welcome back to Tavneet's kitchen. आज की रेसिपी है ये कॉर्न राइस, कॉर्न पुलाव। 5 से 10 मिनट लगेंगे इसको टोटल बनने में। इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा होता है, क्रीमी सा होता है, स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो चलिए झटपट से बनाते हैं। कुकर हमारा ऑलरेडी गर्म हो गया है, तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टेबलस्पून ऑयल। आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। 1 टीस्पून जीरा, 1 स्टार डाला है मैंने, 3 लौंग, 1 तेज पत्ता और 1 ही दालचीनी। तो अभी हम इसको स्प्लेटर होने देंगे। 30 सेकंड में ये स्प्लेटर हो जाएगा। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 हरी मिर्ची, 10 से 12 करी लीव्स और एक पतला मैंने प्याज काट लिया है मीडियम साइज़ का, और साथ में जिंजर गार्लिक का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून। अभी हम इसको सौते करते रहेंगे जब तक ये इसका कलर ब्राउन नहीं हो जाता पूरी तरह। तो इसमें आपका जो गैस का फ्लेम है मीडियम टू हाई होना चाहिए। तो देखिए अच्छे से इसका कलर भी चेंज हो गया, ब्राउन हो गए हैं। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कॉर्न्स। कॉर्न्स मैंने हाफ कप के करीब लिए हैं, ये मैंने फ्रोज़न वाले यूज़ नहीं कर रही, आप फ्रोज़न कॉर्न्स भी यूज़ कर सकते हैं। आपको गर्म पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पानी से अच्छे से वॉश करके इसको ऐड कर सकते हैं। तो अभी जैसे मैंने अच्छे से सौते कर लिया है कॉर्न्स को भी, अभी मैं ऐड कर रही हूँ, मैंने 1 कप के करीब राइस लिया, Basmati Rice. इसको मैंने 20 मिनट तक सोक कर लिया था। तो उसके बाद अच्छे से 3 से 4 बार आपको वॉश करना है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाए। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टीस्पून के करीब नमक। नमक आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। 1 चम्मच छोटा चम्मच काली मिर्च और 1 टीस्पून ही गरम मसाला। तो हमारे इंग्रेडिएंट्स इसमें जो मसाले हमने डालने थे वो हो गए हैं। तो अभी हम इसको 1 मिनट तक ऐसे ही पकाते रहेंगे। और अभी हमने जितने चावल लिए हैं ना उससे डबल हमने पानी डालना है। तो अभी हम इसमें क्या है, पानी नहीं पूरी तरह डालेंगे, आधा पानी डालेंगे आधा दूध डालेंगे। तो अभी मैं 1 कप दूध ऐड करूँगी इसमें और 1 कप पानी का ऐड करूँगी। ये देखिए अभी मैं 1 कप इसमें दूध ऐड कर रही हूँ और साथ में अभी 1 कप पानी का ऐड करूँगी। तो जितने राइस लिए हैं उससे डबल हमें पानी और दूध, मतलब दोनों मिला के उससे डबल लेना है। तो अभी मैं कुकर बंद कर रही हूँ। अभी इसको 2 विसल लगवानी है। 2 विसल लगवाने के बाद इसको बंद कर देना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देना है। उसके 10 मिनट बाद ओपन करना है। जैसे कि अभी चेक कर लेते हैं, धुआं तो खुशबूदार, मतलब धुआं जो आ रहा है ना उसमें से बड़ी अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो ये हमारे कॉर्न राइस चेक कर लेते हैं हम।
तो ये देखिए कितने खिले खिले बने हैं और इसका जो कलर भी कितना अच्छा आया है, कितने क्रीमी लग रहे हैं देखने में भी। और दाना दाना देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, दाना दाना खिला है। मतलब ये नहीं है कि कॉर्न राइस का पुलाव जब बनाया पुलाव ही बना है, खिचड़ी नहीं बनी है। तो बहुत अच्छे से बन गए हैं, जैसे कि बन तो गए हैं। अभी मैं जा रही हूँ खाने के लिए क्योंकि फिर ठंडे हो जाएंगे। तो आप भी अपने घर में बनाइए, बहुत ही ईजी रेसिपी है। स्पेशली मैंने बोला बच्चों को बहुत पसंद आएगी। Thank you for watching my video. अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को like, subscribe, share and comment करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।